फ्रेंड्स, मैं हूं खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं फ्रेंड्स कि जैसे ही आप अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम ऐप ओपन करते हैं, इंस्टाग्राम ऐप ओपन करने करने पर आप मैसेज बॉक्स के अंदर जाते हैं और जैसे ही आप मैसेज बॉक्स के अंदर जाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको योर नोट्स का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। अगर आप नोट्स का ऑप्शन लाना चाहते हैं और ये शो नहीं हो रहा है फ्रेंड्स, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करें, नोट्स का ऑप्शन कैसे लाएँ, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। सो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम ऐप ओपन कर लेना है एंड जैसे ही आप इंस्टाग्राम ऐप ओपन कर लेते हैं फ्रेंड्स, आपको प्रोफाइल आइकन के अंदर आ जाना है। जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ से आप प्रोफाइल आइकन के अंदर आ जाती हैं, आपको ऊपर की ओर थ्री लाइन दिखाई देगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको फर्स्ट में सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे अब आप इस पर क्लिक कर देते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कई सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। तो यहाँ से आपको फ्रेंड्स अकाउंट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, अगेन आपको कई सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं एंड लास्ट में आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपका अकाउंट क्रिएटर अकाउंट है तो आपको यहाँ से प्रोफेशनल अकाउंट बना लेना है। एंड इसके बाद फ्रेंड्स आप, आपको यहाँ से बैक आ जाना है। जैसे ही आप फ्रेंड्स यहाँ से बैक आ जाते हैं, अब आपको फर्स्ट स्टेप तो ये मैंने बता दी है आपको, एंड सेकंड स्टेप आपको क्या करना होगा फ्रेंड्स, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। जैसे ही आप अपनी मोबाइल की सेटिंग में आ जाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ऐप मैनेजर नेम से एक ऑप्शन शो होगा या फिर आपके मोबाइल में ऐप से एप्लीकेशन नेम से भी आपको मिल सकता है, उस पर आपको क्लिक करना है। ये मेरे मोबाइल में ऐप मैनेजर नेम से है फ्रेंड्स। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल में जो भी एप्लीकेशंस है सब आपको यहाँ से शो हो जाएगी। सो यहाँ से आपको इंस्टाग्राम पे क्लिक करना है एंड जैसे ही यहाँ से आप इंस्टाग्राम पे क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, स्टोरेज पे क्लिक करना है। एंड स्टोरेज पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको clear cache and clear data का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से आपको क्लियर कैच पे क्लिक करके क्लियर कैच कर लेना है। जैसे ही आप क्लियर कैच कर लेते हैं फ्रेंड्स, एंड यहाँ से आपको सेकंड ऑप्शन मिल रहा है क्लियर डेटा का। तो यहाँ से आपको क्लियर डेटा भी कर लेना है। क्लियर डेटा करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि आपको यहाँ से क्लियर डेटा करने के बाद इंस्टाग्राम आईडी अगेन लॉगिन करनी होती है, तो इसलिए आपको इंस्टाग्राम पासवर्ड यूज़र नेम अच्छी तरह से एक बार देख लेना है। उसके बाद आपको क्लियर डेटा करना है और उसके बाद क्लियर डेटा करने के बाद आपको इंस्टाग्राम आईडी अगेन लॉगिन कर लेनी है। अब इतना करने के बाद है फ्रेंड्स, अब आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम ऐप ओपन कर लेना है और इंस्टाग्राम ऐप ओपन करने के बाद अब आपको मैसेज बॉक्स में जाकर देख लेना है कि योर नोट्स का ऑप्शन आपको शो हो रहा है या नहीं। अगर फिर भी यहाँ पर आपको योर नोट्स का ऑप्शन शो नहीं होता है सो आपको यहाँ से बैक आना है। एंड अब आपको थर्ड स्टेप क्या करनी होगी, आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है।
जैसे ही आप प्ले स्टोर ऐप ओपन कर लेते हैं, आपको सर्च बार में इंस्टाग्राम सर्च कर लेना है और जैसे ही आप इंस्टाग्राम सर्च करते हैं, यहाँ पर इंस्टाग्राम अपडेट बता रहा है, सो आपको इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है फ्रेंड्स। अपडेट करने से भी कई नए नए फीचर्स प्रोवाइड हो जाते हैं और यहाँ से आपको अपडेट करने के बाद यहाँ पर आपको बीटा वर्जन में भी ज्वाइन कर लेना है। इससे भी न्यू वर्जन आपको प्रोवाइड होते हैं। सो बीटा वर्जन में ज्वाइन कैसे करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर इंस्टाग्राम लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है और जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा एंड नीचे की ओर आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लीव का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर अगर आपने बीटा वर्जन ज्वाइन नहीं कर रखा तो आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग का ऑप्शन मिलेगा या फिर ज्वाइन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको टैप करना है और आपका इंस्टाग्राम बीटा वर्जन ज्वाइन हो जाएगा। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम बीटा ऊपर लिखा हुआ आ रहा है, कुछ इस तरीके से हो जाएगा और आपको इंस्टाग्राम अपडेट कर लेना है। एंड अपडेट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको इंस्टाग्राम ऐप ओपन करके देख लेना है कि ओवर नोट्स का ऑप्शन मिला है या नहीं। अगर फिर भी नहीं मिलता है फ्रेंड्स तो मैं आपको लास्ट स्टेप बता देती हूँ। आपको एक बार जिस भी अकाउंट में आपको स्विच करके देख लेना है। अगर आपके कोई दूसरे अकाउंट में है, आपको अगर योर नोट्स का ऑप्शन शो हो रहा है तो आपको उस अकाउंट में इसको ऐड अकाउंट कर लेना है। और फ्रेंड्स अगर फिर भी नहीं आता है तो आपको लास्ट स्टेप में बता देती हूँ। प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको हेल्प का ऑप्शन मिलेगा, हेल्प पे क्लिक करना है, रिपोर्ट है प्रॉब्लम पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको ये जो shake phone to report है प्रॉब्लम और ये बटन है ब्लू, इसे आपको ऑफ करना है एंड यहाँ पे रिपोर्ट है प्रॉब्लम का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। गैलरी पे क्लिक करके आपको अपनी चैट का स्क्रीनशॉट ले लेना है और यहाँ पर गैलरी पे क्लिक करके उस स्क्रीनशॉट को सेलेक्ट कर लेना है टैप करके। एंड यहाँ पर आपको अपनी प्रॉब्लम से रिलेटेड इशू लिखना है, वो मैं बता देती हूँ आपको क्या लिखना है। आपको लिख देना है friends, hello Instagram team, my Instagram my Instagram my Instagram your notes option your notes option is not showing is not showing so please provide me this option option as soon as possible. इतना आपको लिख देना है एंड यहाँ पर आपको थैंक यू लिख देना है फ्रेंड्स। थैंक यू लिखने के बाद आपको ऊपर नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
एंड अगेन आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, send report and don't send report. So आपको सेंड रिपोर्ट पे क्लिक करना है और ये फीडबैक इंस्टाग्राम टीम के पास चला जाएगा और वो कुछ ही टाइम के अंदर या कुछ ही डेज़ के अंदर आपको ये इंस्टाग्राम मैसेज बॉक्स के अंदर योर नोट्स का ऑप्शन प्रोवाइड कर देंगे और आपको इंस्टाग्राम के अंदर नोट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। सो इस तरीके से आप भी इंस्टाग्राम के अंदर नोट्स का ऑप्शन ला सकते हैं। अगर आपको ये Video Pasand आई है सो प्लीज़ Video को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching in this video.